सभी राज्यों की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, वीडियो को पूरा देख करके जाना। मानदेय को लेकर के कई जानकारियां आ रही हैं। कई बहनें हैं जिन्होंने सरकार विभाग पर मानदेय न आने के चलते तंज भी कसे हैं और बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट भी उन्होंने किए हैं। उन सभी कमेंट को भी आप सब भाई बहनों को दिखाएंगे। और उससे पहले आपको बता दें, ये आंगनबाड़ी बहन हैं चंदौली जनपद से, जिन्होंने जानकारी भेजी है कि भैया जी ब्लॉक इनका नियमताबाद है, पंकज देवी आंगनबाड़ी हैं और इनके अकाउंट में 22 तारीख को शाम को पंद्रह सौ रुपये आए थे। अब ये पंद्रह सौ रुपये जो 22 तारीख को आए थे वो पैसे पीएलआई के या राज्य सरकार के मानदेय के तो है नहीं, वो पैसे बीएलओ वगैरह काम के आपके हो सकते हैं। इसके अलावा और भी कई जनपदों में बीएलओ वाली बहनों का तो होली से पहले थोड़ा बहुत पैसा देखने को मिला, किसी का 1500, किसी का 2000, किसी का 2500, किसी का इससे ज़्यादा। एक जगह मिनी बहन थी शायद या कोई मेन आंगनबाड़ी हो, उनका 3500 मद का भी देखने को मिला। तो उन बहनों का तो जो होली है वो ठीक ठाक निकल जाएगा, लेकिन अधिकतर आंगनबाड़ी बहनें इस बार होली में निराश ही सरकार विभाग से रही हैं। यहां पर आपको दिखाते हैं कुछ मैसेज। एक मैसेज आया है, लिखा गया है, सुधांशु भैया नमस्ते, जब आंगनबाड़ी बहनों का मानदेय आया ही नहीं तो घर में बैठ करके करेंगी क्या, इसीलिए ड्यूटी लगा दी गई है होली के दिन। जैसा आप सबको पता है, यूपी के एक जनपद में आंगनबाड़ी बहनों को एक काम दिया गया है। आज होली के दिन और अभी परसों जो होली रहेगा, यानी पूरी होली में बहनें अपने सर्वे क्षेत्र में भ्रमण करती नजर आएंगी, भ्रमणशील रहेंगी, यानी घूमती फिरती रहेंगी। क्यों घूमती रहेंगी? जो भी शराबी हैं, जो भी उपद्रवी लोग हैं, अगर कोई झगड़े नौबत आती है तो उसकी सूचना विभागीय अधिकारियों को वो देंगी। इससे इसके साथ ही ग्राम प्रधान को, इन सबको सूचित वो करेंगी। ये काम सौंपा गया। अब जैसा कि आप सबको पता भी है, एक तरह से बहनों को जासूस बना दिया गया। तो इस तरह से हमारी जो आंगनबाड़ी बहनें हैं वो कुछ दिखाई देंगी इस जो है एक रूप में होली में। यहाँ पर जासूस या आप कह लें कि पुलिस वाले कामों को भी करती नजर आएंगी यूपी में भी। इधर बात करते हैं, एक और बहन ने लिखा, यूपी सरकार को कुछ नहीं दिखता, यूपी आंगनबाड़ी बहनों के लिए इनकी भी आंखें खुल जाएं, कुछ बोनस ही दे दिया करें होली वगैरह पर। तो देखिएगा यहाँ पर बहनें ऐसी भी हैं जिन्होंने जिनको पता है सरकार बोनस वोनस नहीं देगी और इसीलिए बहनें हंस भी रही हैं कमेंट के साथ ही सरकार पर ये तंज बहनें कस रही हैं, काफ़ी नाराजगी हैं और अपनी अपनी नाराजगी जाहिर करने का बहनों का ये अलग अलग तरीका है। कोई कड़े शब्दों में डायरेक्ट लिखता है तो कोई इस तरह से तंज कसते हुए अपनी बातों को कहता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बोनस अपना मानदेय तो सरकार समय पर दे नहीं रही है, तो आप सोचो बोनस ये आंगनबाड़ी महिलाओं बहनों को ये क्या देंगे। केवल नारी सशक्तिकरण के वादे और बस प्रचार प्रसार ही गवर्नमेंट हमारी करवा पा रही है। मौजूदा समय में इन्हीं कामों का प्रचार प्रसार कर रही आंगनबाड़ी के खातों में पैसे नहीं पहुंचा पा रहे हैं, और वो भी उनकी ही मेहनत के, और वो भी समय के पूरे हो जाने के बाद भी। शिल्पी बहन अमेठी से हैं और उनका देखो एक मैसेज है, भैया जी नमस्कार, अमेठी में मानदेय कब आएगा, होली है, त्योहार कैसे मनाया जाए। तो भाई क्या कहें कैसे मनाया जाए, बिना पैसों के बिना मानदेय के त्योहार इस बार सभी बहनें मना रही हैं और ऐसे ही कुछ मनाना पड़ेगा क्योंकि आज संडे है, पैसा कल सैटरडे को कई जगह बहनों का लगा था, उनमें से कुछ बहनों का कहना है कि नहीं भी लगा कई जगह, ऐसी भी सिचुएशन देखने को मिली। तो अब पैसा देखो मंडे को आता कि नहीं आता, उसके बाद फिर ट्यूसडे को फिर होली है और फिर उसके बाद आगे के जो दिन हैं उनमें देखो पैसे कब सक्सेस हो पाते हैं या जिनके नहीं लगे हैं तो उनके कब लग पाते हैं। जानकारियां डेली खबरों में आपको थोड़ी-थोड़ी करके मिलती रहेंगी। इधर बात करते हैं, यहां पर और भी कई कमेंट हैं, जैसे लिखा गया है जो अस्सी हजार पाते हैं वो सरकार के रिश्तेदार हैं, जो पैंतालीस सौ रुपया पाती हैं उनको लगा दो, धिक्कार है ऐसी सरकार को, होली हुड़दंग का त्योहार है, क्या महिला सुरक्षित रहेंगी क्या? यानी उन्हीं शराबी नशेड़ी लोगों को उनकी सूचना विभाग को अधिकारियों को जब बहनें दे देंगी फोन से, गांव में भ्रमणशील रहेंगी अपने सर्वे क्षेत्र में, ये सब देखने के लिए बोला गया था। कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए और शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए कार्यकर्ता वहां पर भ्रमण करेंगी, सफाई कर्मचारी भी भ्रमण करेंगे, ये चीजें बोली गई थी। तो आप खुद सोचो और बताओ, क्या इन सब लोगों के सामने होली जैसे त्योहार में रंग गुलाल नाच गाना सब सब ये सब चलता है, ऐसे कार्यक्रम में क्या आंगनबाड़ी बहनें वहां पर जो है ये सब भ्रमणशील रहेंगी कानून व्यवस्था शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए? तो क्या ये सही रहेगा? क्या बहनें हमारी सुरक्षित रहेंगी? कोई पुलिसकर्मी तो है नहीं कि उनको रिवाल्वर या डंडा या कुछ ऐसा वैसा मिला है या पावर में बहुत ज़्यादा है तो उनका ऐसे लोग जो है ध्यानपूर्वक बात को सुनेंगे और उनका उनको उनसे डरेंगे, मानेंगे, कानून व्यवस्था का पालन करेंगे, शांति बनाए रखेंगे। क्या ऐसा होगा? आप सबको पता है नहीं। साथ ही बात करें हैप्पी होली भैया जी, हम लोगों की होली गई भाई, रूखा सूखा खा करके मना लेंगे होली। तो ये देखिएगा यहाँ पर बहनें हंस भी रही हैं और कमेंट भी जैसा कि मैंने कहा लिख रही हैं। तो हंसी के पीछे बहनों की काफ़ी दिक्कतें हैं, मानदेय आया नहीं है जिस वजह से अब वो करें तो फिर क्या करें। विभाग सरकार जब अपनी मर्जी से देता है तब देता है। एक भाई बहन का कहना है कि बजट सत्र होने के कारण हर वर्ष मार्च में जो मानदेय है वो देर से ही आता है, तो हो सकता है ऐसा होता है जनरली, लेकिन पैसा फरवरी का था, मार्च में एक तारीख को आ जाना था, लेकिन वो आया नहीं। तो अब मार्च के पैसे अप्रैल में जो आएंगे उसमें लेट हो जाए तो समझ में आता है, लेकिन फरवरी का पैसा मार्च में तो आ ही सकता था। ये कुछ चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी अब है तो है, चीज़ें लेट हुई हैं, बजट नहीं था, बजट मंगाया गया, ऐसी जानकारी निदेशालय से आई थी, दो तीन दिन पहले दी जा चुकी हैं। अंकिता प्रयागराज से इनका भी मैसेज है, देखते हैं इन्होंने क्या लिखा। इन्होंने कहा है कहीं से कुछ पता नहीं चल रहा है, इसमें लास्ट डेट की दस तारीख का दिया है, तो क्या करें भैया जी, ऑनलाइन करवा दें क्या? देखो जब लास्ट डेट दिख रहा है आपके अगर जनपद का कहाँ से है, प्रयागराज से, तो भाई उसके लास्ट डेट के पहले ही तो ऑनलाइन कराओगे, उसमें पूछने की क्या ज़रूरत है कि ऑनलाइन करवा दें क्या? अगर फॉर्म भरना है तो जाहिर सी बात है करना पड़ेगा, तो उसको करवाओ। अब उसमें भी क्या हम हर एक एक बहन को अलग से बताएंगे कि हाँ अब फॉर्म भरो, हाँ अब फॉर्म भरो। भाई आपको भरना है भरो, नहीं भरना है किसी को तो ना भरे। डेट लास्ट वाली जो बता दी गई वो सब चीज़ें हो गई। अब चलो यहीं से याद आया, आंगनबाड़ी भर्ती के मामले में हम एक बार आपको ले चलते हैं वेबसाइट पर। काफ़ी भाई बहनों का कहना है कि वेबसाइट वर्क नहीं करती है, खुलती नहीं है। कई लोगों का कहना है फॉर्म भरते वक्त दिक्कतें आ रही हैं। तो देखो फॉर्म भरने का तो डेटा मेरे पास मौजूद नहीं है, लेकिन हम कोशिश ये करेंगे कि आपको आंगनबाड़ी भर्ती के जो जिले हैं मैं डेली अपडेट देता था, शायद कल से मैं उन अपडेट को आप लोगों को नहीं दे पाया, तो आज दोपहर के इस वीडियो में हम आपको अपडेट दे दे रहे हैं कौन कौन से जिले में उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी की भर्तियां चल रही हैं और वहां की लास्ट डेट क्या है। देखो मुजफ्फरनगर एक अप्रैल, शामली दो अप्रैल, एटा एक अप्रैल, चित्रकूट बारह अप्रैल, बागपत दो अप्रैल, हाथरस तीन अप्रैल, पीलीभीत दो अप्रैल, लखनऊ एक अप्रैल, संभल तीन अप्रैल, अमरोहा पाँच अप्रैल, कौशाम्बी एक अप्रैल, प्रतापगढ़ दस अप्रैल, सीतापुर सोलह अप्रैल, मेरठ चार अप्रैल, हापुड़ तीन अप्रैल, औरैया चार अप्रैल, श्रावस्ती चार अप्रैल, मऊ चार अप्रैल और रायबरेली तीन अप्रैल, कासगंज चार अप्रैल, बदायूं चार अप्रैल, सोनभद्र पाँच अप्रैल, मिर्जापुर दस अप्रैल, गाजियाबाद पाँच अप्रैल, खीरी चार अप्रैल, फतेहपुर चार अप्रैल, भदोही पाँच अप्रैल, बरेली दस अप्रैल, अलीगढ़ चौदह अप्रैल, अयोध्या पाँच अप्रैल, महाराजगंज पाँच अप्रैल, इटावा दस अप्रैल, शाहजहांपुर छः अप्रैल, चंदौली पाँच अप्रैल, संत कबीर नगर पाँच अप्रैल, बस्ती एक अप्रैल, ललितपुर पाँच अप्रैल, बिजनौर पंद्रह अप्रैल, मथुरा पाँच अप्रैल, फर्रुखाबाद पाँच अप्रैल, गौतम बुद्ध नगर पाँच अप्रैल, रामपुर तीन अप्रैल, उन्नाव चार अप्रैल, कानपुर नगर छः अप्रैल। इतने जनपदों में आंगनबाड़ी की भर्तियां चल रही हैं। फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म अप्लाई करने के लिए मैंने कई बार आप सब भाई बहनों को बताया भी है कि यही वेबसाइट है यूपी आंगनबाड़ी भर्ती डॉट इन, जिस पर जाना है और जो थ्री तीन डंडे जैसे ऊपर दिख रहे हैं कॉर्नर में, इस पर जब आप टच करेंगे तो यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको मिलेंगे, लॉगिन का, रजिस्टर का, डीपीओ लॉगिन का।
जिनमें से आवेदन करने वाले जो लोग हैं, जो फॉर्म भरेंगे, उनके लिए रजिस्टर करने का ये जो बीच में ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको टच करना होता है, यानी इसको ओपन करना होता है। तो उसके बाद ये आपका एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन वाला जो फॉर्म है वो खुल जाता है। यहाँ पर आप अपना आवेदक का नाम, पिता का नाम, जिला, ये सब चुन करके मोबाइल नंबर, पासवर्ड जो है सब डाल करके अपना लॉगिन करते हैं, कैप्चा वगैरह सब सही सही भर करके फिर आगे रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। कई केस में भाई बहनों ने कहा है कि भैया हमारे यहाँ पर ये होता है, लेकिन उनके सामने कुछ दिक्कतें आती हैं। दिक्कतें कैसी? जैसे कि उन्होंने फॉर्म भरा तो यहाँ पर जो अभिलेख हैं, जो दस्तावेज हैं, वो अपलोड कर, अपलोड करने की जो आ, साइज है वो हम आपको बता दें पैंतीस के भी यहाँ पर <clears throat> दिखाई दे रही है। इससे ज़्यादा की ना हो, शायद उसमें जब आप अपलोड करेंगे तो पता चल जाएगा, तो उसका थोड़ा ध्यान रखें। कई लोगों ने उसको भी कर लिया। अपलोड फोटो वाले ऑप्शन में उनका कहना है कि चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही हैं, तो भाई देख लेना यहाँ पर जब ये ये चूज फाइल सब में लिखा है, इन सबको आपको अपलोड करना होगा। हाई स्कूल, इंटर जो भी प्रमाण पत्र आप अभिलेख लगा रहे हैं उनका फोटो फोटो खींच लो मोबाइल में, बढ़िया से स्कैन कर लो और उसको कम साइज में कंप्रेस करना पड़ेगा और उसके बाद पैंतीस के बी से कम का फिर अपलोड किया, फिर आगे ये फोटो वगैरह बढ़ेंगी। और इसको ऊपर नीचे करना, स्क्रॉल करना, कहीं कोई और ऑप्शन तो नहीं है, नेक्स्ट करने का कहीं ऑप्शन होगा, वहां से वो सब चीज़ें होंगी, तब आगे बढ़ेगा। इसके बाद फिर घोषणा पत्र का नंबर आता है, फिर शायद पूरा फॉर्म भर जाता है। स्वयं से ना कर पाओ तो जनसेवा केंद्र, कैफे हैं, किसी से भी करा लो, या कोई जानकार हो जो ज़्यादा फॉर्म भरते हो बच्चे, उनसे करवा लो, वो भर लेंगे। अगर स्वयं कुछ चीज़ें नहीं हो रही हैं। और अगर सर्वर की प्रॉब्लम है, वेबसाइट बंद हो जा रही है, ऐसा कुछ है, तो वो ऊपर से ही फिर दिक्कत है, उसके लिए फिर हम कुछ नहीं कर सकते। उसके लिए बस यही कह सकते हैं कि विभाग फिर ध्यान दे भाई, सर्वर मेंटेनेंस की प्रॉब्लम को सॉल्व करे, और या तो फिर फॉर्म की लास्ट डेट को आगे इंक्रीज किया जाए, यानी बढ़ाया जाए, तो और भी टाइम लोगों को दिया जाए जिनके फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं। साथ ही देखो, मास्टर जी के हाथ ना आने, यानी हाथ में आने के बाद आंगनबाड़ी बहनों को पैसा नहीं मिलता। बात की जा रही है यहाँ पर कुछ उन पैसों की जो प्राथमिक विद्यालय में मास्टरों के अकाउंट में आने हैं, उनसे रिलेटेड कई चीज़ों का पैसा है, मैंने बताया भी है कई बार। तो वो वाले पैसे जब शिक्षकों के पास पहुंच जाते हैं तो बहनों के हाथ पर फिर वापस नहीं जाते, ऐसा इनका कहना है, इनके वहां पर यही आलम है। होली के इस शुभ अवसर पर विभागीय या सरकार टाइम से आंगनबाड़ी का जो है लिखा गया है, टाइम से मानदेय ना भेज करके हीन भावना का एहसास कराते हैं। यानी कहना साफ शब्दों में है कि सरकार विभाग आंगनबाड़ी बहनों को होली पर मानदेय नहीं देता, इससे क्या होता है, हीन भावना का एहसास होता है कि हम लोगों के साथ इस तरह से गवर्नमेंट पेश आ रही। साथ ही सिद्धार्थनगर से जो है मंजू पांडे बहन, उन्होंने एक ये फोटो भेजी है प्रसारण के लिए। इनके वहाँ पर ब्लॉक खुनियाओं है जिला सिद्धार्थनगर में, वहाँ पर पोषण पखवाड़े के तहत यह फोटो भेजी गई थी। कुछ और भी कमेंट हैं, जैसे भैया जी नमस्कार, जगदीशपुर अमेठी में पंद्रह सौ रुपये बी एल ओ का आया है। तो देखो बी एल ओ के पैसे उनके वहाँ पर पहुँचे थे। और एक कमेंट है, भैया जी आंगनबाड़ी मंजू देवी केंद्र हरिहरपुर और खैलाहा कुछ लिखा गया सेकंड, मेरे पीएफएमएस पे मानदेय नहीं लगा है, यानी अंडर प्रोसेस में शायद इनके पैसे नहीं लगे, जिस वजह से उन्होंने ये मैसेज लिखा है। साथ ही एक और बहन है, भैया जी हमारे यहाँ कोई पैसा नहीं लगा है, ब्लॉक सढ़ौली इनका सहारनपुर में पड़ता है। ऐसे सुधा एक और बहन है, ये इनका कुछ नाम लिखा है, आ, लिखा गया सुधांशु भैया मोदी और योगी को ओवर कॉन्फिडेंस है कि चुनाव जीत लेंगे, इसीलिए आंगनबाड़ी पर ध्यान नहीं देते। अगर अब की बार आंगनबाड़ी नहीं सुधरी तो आने वाले समय में इससे भी ज़्यादा बुरी दशा होगी आंगनबाड़ी बहनों की। ये चीज़ें यहाँ पर उनकी तरफ से अपनी राय दी गई है। भैया जी मैं सरोज देवी आंगनबाड़ी और कोथाही कुशीनगर से हूँ, होली में मानदेय नहीं आया है, कब आएगा दोपहर समाचार में बताएं, होली की शुभकामना। तो देखो अब क्या आएगा, मैंने बहुत बार बताया है, प्रोसेस में कई जगह पैसे लगे। आज संडे है, सक्सेस होने से रहा, कल होता कि नहीं होता, छुट्टी है क्या है, परसों होली की छुट्टी है कि नहीं बैंक में, उन चीज़ों पर भी चीज़ें निर्भर होंगी। तो अब होली के पहले तो मानदेय मिलने की कोई गुंजाइश नहीं है। साथ ही बात करते हैं, यहाँ पर लिखा गया भैया जी होली की हार्दिक शुभकामनाएं। अब किस किस को हम भाई शुभकामनाएं दें, शुभकामनाओं जैसा तो बहनों कुछ दिखा नहीं। अगर पैसा आ गया होता तो होली की शुभकामनाएं देने में मुझे भी बहुत खुशी होती, लेकिन अब मानो जैसे होली की शुभकामनाएं देने में कोई मुझे खुशी ही नजर नहीं आती। क्या कहें खुशी में, क्योंकि घर में खर्चे और होली का त्यौहार मनाने के लिए पैसे लगते हैं, और अगर पैसे नहीं आ पा रहे हैं, मानदेय नहीं आ पा रहा, सरकार नहीं दे रही है, तो कैसे फिर वो खुशियां बहनों के वहां दिखेंगी। लिखा गया है भैया जी स्वस्थ रहिए मस्त रहिए, बड़े ही दुख की बात है कि मानदेय नहीं आया। प्रयागराज जिले में किसी का आया किसी का नहीं आया, हमारा तो नहीं आया। उत्तर प्रदेश की सरकार कभी गंभीर रूप से आंगनबाड़ी के बारे में कभी सोचा ही नहीं, ना कभी समय से मानदेय मिलता है। ये सब बातें उन्होंने अपनी लिखी हैं। होली इतना बड़ा त्यौहार है, उसमें भी छुट्टी रद्द कर दिया जा रहा है, ये अच्छा नहीं है। ये सब बातें यहाँ पर दिखाई जा रही हैं। साथ ही एक मैसेज है, भाई रायबरेली यूपी में अभी तक पैसा जो है लगा ही नहीं है, एक रुपया नहीं लगा। वाह रे बीजेपी सरकार, ये है बीजेपी नारी सशक्तिकरण। सब आंगनबाड़ी अब सोच लो कि तुम क्या हो और तुम्हारी क्या औकात है सरकार की नज़र में, अब आगे याद रखना, यानी गवर्नमेंट की नज़र में हम सबकी क्या हैसियत है। ये सब बातें यहाँ पर काफ़ी नाराज़गी स्वरूप देखने को मिल रही है और नाराज़गी लोगों की जायज़ है, क्योंकि त्यौहार था और त्यौहार में पैसे मानदेय के उनके पैसे नहीं मिले हैं। बोनस कोई बहनें मांग नहीं रही हैं या बोनस के लिए वो ये मैसेज नहीं कर रही, वो अपने मेहनताने के लिए कर रही हैं और वो भी समय पर त्यौहार में भी उनको नसीब नहीं हो पाया और वो भी इतना कम पैसा मानदेय वृद्धि जैसे सपने उत्तर प्रदेश सरकार ने दिखाए थे, पाँच पाँच चार छः छः साल बिता दिए हैं और आज तक सम्मानजनक मानदेय अन्य राज्यों के मुकाबले भी नहीं कर पाए, अन्य तरह तरह के रिटायरमेंट के प्रावधान कुछ भी नहीं दे पाए। तो ऐसे में अब नाराजगी तो जाहिर सी बात है बहनों में बढ़ेगी ही, क्योंकि जुमले जुमलों पर कब तक जो है बहनें गौर करेंगी। यहाँ पर लिखा है कोई मतलब नहीं अब इस पैसे दिखाने की, पैसा लगा है, लॉलीपॉप दे रहे हैं बाबा जी, इनको कोई वोट ना दे तो अच्छा है। हंड्रेड परसेंट मैं अयोध्या से हूँ और वोट नहीं दूंगा, खुला बोल रहा हूँ। कुछ नहीं भैया जी, राजनीति गोरखपुर में एक घंटे में पैसा सबका लगवाया गया, ये सब कुछ बातें लिखी गई। तो देखो अब वोट के लिए मैं कुछ नहीं कह सकता, वोट इनका अपना व्यक्तिगत विचार है। ऑल इंडिया इस चीज़ को प्रमोट नहीं करता कि कोई दे या ना दे, वो हर कोई अपने खुले विचारों के लिए स्वतंत्र है। हमेशा से हमारा इस मामले में यही कहना है, क्योंकि हमारा काम है जानकारी देना और आपको जानकारी स्वरूप ये चीज़ें दी जा रही हैं। वोट बैंक को अदला बदली या किसी के घटाने बढ़ाने जैसे सोच के साथ में नहीं। साथ ही लिखा गया भैया जी घरों का तो उपद्रव रुकता नहीं है तो बाहर वाला कौन मानेगा, बस यही एक काम बचा था। यानी आंगनबाड़ी बहनों को एक जनपद में यूपी के आज होली के दिन भ्रमणशील रखा जाएगा, सर्वे क्षेत्र में घूमेंगी और वहां का हाल जानती रहेंगी और पल पल की अपडेट विभाग को अधिकारियों को देंगी। भैया जी हमें तो यूनिफॉर्म मिल गई है, पर इतनी खराब और पतली सी साड़ी और एक सूट, ये बातें यहाँ पर लिखे हैं। कौन से स्टेट से हैं, शायद एमपी से ही हैं या कहीं और से हैं। हाल ही में कहीं एक जगह साड़ी के लिए बोला गया था, शायद वहीं से हो सकती हैं। एक मैसेज है ये भी जो है यहाँ पर आ, कुछ लिखा गया है, लेते तीस को भेजते, ये भी धर लेते, शायद यही लिखना चाहते होंगे, रख लेते उनको लिखना चाहिए था, खैर कोई बात नहीं। यहाँ पर लिखा गया है तो चुनाव प्रचार कर लें पहले होली जो है, बाकी ये सब बातें लिखी गई, इनका अपना व्यक्तिगत विचार है। साथ ही आंगनबाड़ी बहनों को सवाल करना चाहिए, क्या मेरी ज़िंदगी के बारे में, भविष्य के बारे में अपने सरकार की तरफ से आंगनबाड़ी बहनों के लिए क्या किया। तो सवाल तो बहनों के बहुत है मन में, लेकिन करें किससे, सरकार तक आवाज़ भी कहाँ जा रही। जहाँ मंत्री नेता जाते हैं वहाँ पर अधिकारी भी मुंह खोलने नहीं देते। अगर बहनों का खुल जाए तो कार्रवाइयाँ और नौकरी ही सीधे चली जाएगी, बस इसी डर से बहनें चुप रहती हैं। ये तो गलत बात है, आंगनबाड़ी में छुट्टी भी कभी नहीं मिलती और सैलरी भी ना के बराबर, क्या बात है मंत्री जी। नमस्कार भाई, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता पता नहीं या अपने को आ, क्या फील करती हैं, शिक्षिका हैं या सेविका हैं, इनको खुद ही नहीं समझ है, इसलिए विभाग इनको बहुरूपिया बना देता है, यानी हर एक विभाग के कामों की जिम्मेदारी डाल करके करवा लेता है। बहनों के पास कोई इज्जत ही नहीं है। क्या होली के दिन शराबी घूमते हैं, ऊट पटांग बातें करते हैं, अब वहाँ पर बहनों को लगाया जाएगा, उन उनकी शिकायत बहनें करेंगी फिरेंगी तो वो उनसे उलझेंगे कि नहीं उलझेंगे। अब आप सोचिए जरा, ये सब चीज़ें हैं और बहनें वहाँ क्षेत्र में भ्रमण करें, पल पल की अपडेट दें।
कैसे कैसे अधिकारी और कैसी कैसी जानकारी कैसे कैसे लोगों पर सौंप देते हैं। जो काम पुलिस प्रशासन पर डाल करके कराने चाहिए थे, पुलिस प्रशासन का एक डंडा काफ़ी था। कोई एक व्यक्ति की आप जो है भ्रमणशील वो रहता गांव में, रुकता भले ही नहीं, एक व्यक्ति आजू बाजू के पाँच छः गाँवों को तो संभाल सकता ही है। एक पुलिसकर्मी यहाँ गया वहाँ गया, आराम से दो चार जगह घूम लिया, या गश्त पर गाड़ियां ही निकल रही हैं। गांव के बाहर भी अगर एक गाड़ी देख ली गांव वालों ने या किसी ने भी, तो जितने भी यानी शराबी होंगे तो उस तरह से तो उन वो अपना कंट्रोल में रहेंगे, उनको पता है गाड़ी घूम रही इधर उधर लेकर के चले जाएंगे, तो तो खुद ही कंट्रोल रहता। लेकिन नहीं, आंगनबाड़ी पर यह काम डाल दिए गए। मंजू बहन बिजनौर से आंगनबाड़ी सेंटर पर राशन वितरण का उन्होंने एक ये फोटो भेजा था। आज के इस वीडियो को दोस्तों यहीं रखते हैं, धन्यवाद।